पज़ाब कॉंग्रेस के पूर्व प्रधान नवजोथ सिंग सिधु नई दिल्ली में पाची के पूर्व देक्ष राहूल गांधी और प्रियंका गांधी वाडरा से मिलने पहुचे सिधु ने कहा कि उनकी अपने नेताओं और पंजाब राज्य के लिए उनकी प्रतिबधता अटल रहेगी रोड रेस के मामले में एक साल की सजा काट कर एक अप्रैल को जेल से रिया हुए सिधु ने गुरुबार को राहूल गांधी और प्रियंका गांधी वाडरा से मुलाकात की और उनके तेवर ही बदलते दिखाई पड़े इस संबन्द में सिधु ने ट्वीट कर जानकारी दिये उन्होंने लिखा कि आज नई दिल्ली में अपने गुरु राहूल जी और मित्र दार्शनिक मार्क दर्शक प्रियंका जी से मिला ये ट्वीट आप देख रहे हैं आप मुझे जेल में डाल सकते हैं मुझे डरा सकते हैं मेरे सभी वित्यक हातों को ब्लॉक कर सकते हैं लेकिन पंजाब और मेरे नेताओं के लिए मेरी प्रतिबधता न जुकेगी और ना ही एक इंच पीछे हटेगी ये सारी बातें सिद्धू ने अपने ट्वीट में कही हैं सिद्धू को सुप्रिम कोट ने पिछले साल मई में रोड रेज के एक मामले में 1988 का ये मामला था एक साल की सजा सुनाई थी जिसमें उन्होंने गुरुनाम सिंग नामक व्यक्ति को कथित रूप से पीटा था बा इसकी भी चर्चा हो रही थी अल्प संक्यकों को निशाना बनाया जा रहा है ये बात भी सिद्धू ने कही थी सिद्धू ने कहा कि अगर आप पंजाब को कमजोर करने की कोशिश करेंगे तो आप खुद कमजोर हो जाएंगे ये सीधा निशाना उनका बीजेपी पे था कॉंग्रेस के नेता राहूल गांधी को हाल ही में लोकसभा सांसत के रूप में अयोगी गोशित कर दिया गया था इस पर भी सिद्धू ने जेल से निकलते ही अपनी टिपड़ी दी थी उन्होंने का था कि वाइनाट के पूर सांसत सरकार को हिला देंगे इस देश में जब भी कोई तानाशाही आई है एक क्रांती भी आई है और इस बार उस क्रांती का नाम राहूल गांधी है वो सरकार को हिला देंगे ऐसा कहना था नवजोट सिंग सिदू का जैसे ही वो जेल से चूटे उन्होंने ये बात रखी इस बीच नवजोट सिंग सिदू जालंधर में 8 अप्रेल को कॉंग्रेस के दिवंगत सांसत संतोष चौधरी के परिवार से भी मिलने पहुँचने वाले हैं तस्वीर हम आपको दिखाएंगे उनके साथ दुख साजा करेंगे ऐसी बात भी चल रही है कॉंग्रेस ने दिवंगत सांसत चौधरी की पत्नी को जालंधर लोकसभावक चुनाओं में अपना प्रत्याशी फिलहाल भी गोशित किया है 1988 के रोड रेज के मामले में नवजोद सिंग सिधू को कोट ने 19 मई 2022 को एक साल की सजा सुनाई थी जिसके बाद वो पटियाला जेल में बन थे लेकिन तकरीबन 48 दिन पहले ही उन्हें जेल से रिहा कर दिया गया बताये गया कि जेल के नियमों के मताबि कैदियों को हर महीने चार दिन की छुट्टी दी जाती है एक साल की सजा के दौरान सिधू ने एक भी दिन छुट्टी नहीं ली जिसके चलते उन्हें जल्दी ही रिहाई मिल गए सिध्धू के पंजाब कॉंग्रेस के अधिक्तर निताओं के साथ संबंद अच्छे नहीं रहे हैं ये आप सब जानते हैं उनकी सजा के एक साल के दौरान अगर देखिए तो कॉंग्रेस ने उनकी सुध भी नहीं ली थी अलाकि वो जेल से निकलते ही राहूल गांदी और प्रियंका गांदी की बाते करने लगें लेकिन एक साल वो जेल में थे और कॉंग्रेस के किसी नेता ने उनकी सुध नहीं ली ये कहा जाने लगा कि मनप्रीत सिंग बातल जैसे नेता उन्हें पटियाला जेल में मिलने पहुंचते रहे हैं लेकिन वो भी कॉंग्रेस छोड़ कर अब भाजपा में जा चुके हैं दरसल क्याप्टन अमरिंदर सिंग के साथ उनके संबन जग जाहिर है कैप्टन से मुख्यमंत्री पर चिनने और उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाने के लिए या यूं कहें कि उन्हें पार्टी से बाहर करने के लिए सिद्धू को जमेदार बताया जा रहा था उस वक्त भी जो सियासी घटना करम हुआ था सियासी हलचल हुई थी वो भी हमने आपको दिखाई थी सिद्धू के इस होसले और आकरामक शैली के पीछे राहूल गांधी और प्रियंका गांधी से उनकी निकटता को माना जाता रहा क्याप्टन और सिद्धू के बीच खीचतान जब चरम पर थी तो आला कमान ने सिद्धू की मांग को सुविकार करते हुए सुनील जाखल को हटाकर उनको प्रदेश का अद्यक्ष बना दिया था इसके बाद चरंजीत सिंग्चन्णी की सरकार के दौरान भी वो खासा मुखर दिखाई पड़ रहे थे क्यूंकि क्याप्टन के बाद वो मुख्यमंत्री पर चाहते थे जिसे लेकर सुफिंदर रंधावा ने भी दाविदारी पेश कर दी और विधान सभा चुनाव में कॉंग्रेस की करारी हार हुई तो खामोश बैठे पंजाब कॉंग्रेस के अधिकांज सीनियर नेता खुल कर सिद्धू के खिलाफ हो गया हार के लिए उन्होंने सिद्धू को सीधे तोर पे जमेदा ठहरा दिया सिद्धू पर पार्टी में फूट डालने का भी आरोप कॉंग्रेस के दूसरे नेता लगाते रहे हैं लेकिन फिलाल अब नवजोध सिद्धू जेल से निकलने के बाद राजनितिक गतिविदियों में सक्री दिखाई पड़ रहे हैं इसी कड़ी में राहूल गांधी और प्रियंका गांधी से वो मिलने पहुंचे और जहां उनके बदले अंदाज नजर आए सिद्धू देखा जाए तो खासा दुर्बल तस्वीरों में दिखाई पड़ रहे हैं ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर